हेलो नमस्कार, आपका फिर से स्वागत है मेरे cooking channel pan to plate में। आज हम बनाने वाले हैं प्रोटीन से भरे छोले मसाला फ्राई। ये ना सिर्फ एक स्नैक रेसिपी है लेकिन एक टिफिन रेसिपी भी है। ये बहुत ही सरलता से बन जाते हैं। ये टेस्ट के साथ साथ हेल्दी भी हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो like, subscribe, share और नोटिफिकेशन बेल बटन ऑन करना ना भूलिए डेली रेसिपीज अपडेट के लिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं chole masala fry. हमने 1 कप छोले को पानी में गलाकर रात भर रखा है और इसे 3 सीटी देकर हमने कुकर में उबाल लिया है और इसमें से पानी और उबले हुए छोले को हमने अलग कर दिया है। हमें ये ध्यान रखना है कि छोले में ज़्यादा पानी नहीं होना चाहिए, ये ड्राई से होने चाहिए। तो अब हम छोले को तल लेंगे। यहाँ पर हमने ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल किया है और आंच को हमने मध्यम और तेज़ के बीच में रखा है। अब हम छोटे छोटे बैचेस में छोले को डाल देंगे तलने के लिए। हमें यहाँ पर एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ ध्यान रखनी है कि तेल को हमें बहुत ज़्यादा नहीं लेना है कढ़ाई में, हमें आधा से थोड़ा कम ही लेना है क्योंकि तलते वक्त तेल में बुलबुले से आएंगे। अगर ज़्यादा तेल होगा तो कढ़ाई से वो गिर जाएगा। हमें छोले को लाइट ब्राउन होने तक तल लेना है। तो देखिए छोले लाइट ब्राउन से हो चुके हैं और इसे तलने के लिए करीबन 1.25 मिनट का वक्त लगा है। अब हम तले हुए छोले को निकाल लेंगे टिश्यू पेपर पर और निकालते वक्त हम आंच को धीमा कर लेंगे। तो इसी तरीके से हम बाकी के छोले को भी तल लेंगे मध्यम और तेज आंच पर। तो देखिए छोले हमने तल लिए हैं और ये बहुत ही क्रिस्पी से हैं। अब ये तले हुए छोले को हम बोल में डाल लेंगे। तो मैं यहाँ पर आपको सुनाना चाहूँगी कि छोले कितने क्रिस्पी से हैं। आपने सुना ये कितने क्रिस्पी हैं। ये बाहर से तो क्रिस्पी हैं ही, लेकिन अंदर से मुलायम से हैं। जैसे कि छोले अभी गर्मा गर्म से हैं, हम इसमें फटाफट बाकी की सब चीज़ें डालेंगे। हम इसमें 3 कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे, एक मध्यम कटा हुआ प्याज। हमने प्याज को यहाँ पर रफली चॉप किया है, हमें बहुत ही बारीक नहीं चॉप करना है। एक बड़ा टमाटर बिना बीज के, थोड़ा सा कटा हुआ धनिया, 1/4 कप हरा पाला यानी कि ग्रीन स्प्रिंग अनियंस, आधा टीस्पून चाट मसाला पाउडर, आधा नींबू का रस, आधा टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार काला नमक। अब हम सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिला लेंगे। तो छोले मसाला फ्राई तैयार हो चुके हैं। इसे हम कटा हुआ नींबू, प्याज और कटे हुए धनिया से सजा लेंगे। तो देखिए कितने आसानी से बन गया छोले मसाला फ्राई। तो मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। ये बहुत ही झटपट टाइप रेसिपी है। आप ज़रूर घर पे ट्राई कीजिएगा और आपका अमूल्य फीडबैक दीजिएगा। शुक्रिया, धन्यवाद। Have a wonderful day.